Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं पूनम राजपूत और आप देख रहे हो Poonam Reacts. आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है जिस पे हम रिएक्शन करने वाले हैं वो है एक सॉन्ग जो है ज़मीन ओ आसमां में हर जुबां से, ज़मीन ओ आसमां में हर जुबां से और Dirilis Ertugrul. तो ये है musalman phir kafan bandhe, तो ये है इसका title. I think Ertugrul Ghazi पे बहुत सारे जो पाकिस्तान के सॉन्ग हैं वो उनकी पिक्स के साथ उनको ट्रिब्यूट किए जा रहे हैं, उन्हीं में से एक ये होगा। और बहुत सारे लोग मुझे बोल रहे हैं, मैं पहले ही बता देती हूँ कि मैं इस टाइम Ertugrul Ghazi से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस कर रही हूँ। तो एक्चुअली जो मुझे सजेशंस मिलते हैं मैं उन्हीं पे रिएक्ट करती हूँ और मुझे सजेशन इसी के मिल रहे हैं। इंस्टा पे जितने भी सजेशन मुझे आ रहे हैं मुझे इसी से रिलेटेड ज़्यादा आ रहे हैं, तो जो ज़्यादा सजेशन होंगे उसी पे मैं रिएक्ट करूँगी। तो इस टाइम आप लोगों को यही चीज़ पसंद आ रही है तो इसीलिए मैं इसी के ऊपर कर रही हूँ। मैं अपनी तरफ से कोई भी वीडियो नहीं करती हूँ, सारी आपके सजेशंस की होती हैं। तो अगर कुछ लोगों को नहीं देखनी जो ऐसे कमेंट करते हैं तो वो स्किप कर सकते हैं, बट जिनको पसंद है उनके लिए मैं ये कर रही हूँ। तो ये सॉन्ग तो I think मैंने पहले भी सुना है, टिकटॉक में सुना है, तो इसीलिए मुझे पता है कि ये सॉन्ग उनके साथ उनको ट्रिब्यूट किया गया है, क्योंकि ऐसे ऑलरेडी मैं एक या दो सॉन्ग पे रिएक्ट कर चुकी हूँ। तो अभी देखेंगे इस वाले सॉन्ग को क्योंकि ये उनके ऊपर I think बहुत ज़्यादा सेट जाएगा। ओरिजिनल वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ओरिजिनल क्रिएटर को सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। तो स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो, बाद में करते हैं बातें।
ज़मीनो आसमां में हर जुबां से ला इलाहा निकला। हज़ूरे हक से पाकिस्तान का परचम जुदा निकला। अगरचे कौम दरमांदा उदास और बाशिकस्ता थी, अगरचे कौम दरमांदा उदास और बाशिकस्ता थी, मगर फिर कायदे आज़म सा आली रहनुमा निकला।
वॉइस बहुत अच्छी है उनकी।
अलम लहराए गए दुनिया में इस मुल्क मुअज़्ज़म के, अलम लहरा गए दुनिया में इस मुल्क मुअज़्ज़म के। मुसलमानों की दुनिया में नया एक रहनुमा निकला। नए अंदाज़ से तैयारियां करते मुजाहिद थे, मुसलमान फिर कफन बांधे हुए हक आसमां निकला। ज़मीनो आसमां में हर ज़ुबान से ला इलाहा निकला। ज़मीनो आसमां में हर ज़ुबान से ला इलाहा निकला। हज़ूरे हक से पाकिस्तान का परचम जुदा निकला। अगरचे कौम दरमांदा उदास और बाशिकस्ता थी, अगरचे कौम दरमांदा उदास और बाशिकस्ता थी, मगर फिर कायदे आज़म सा आली रहनुमा निकला। ज़मीनो आसमां में हर ज़ुबान से ला इलाहा निकला। अलम लहरा गए दुनिया में इस मुल्क मुअज़्ज़म के, अलम लहरा गए दुनिया में इस मुल्क मुअज़्ज़म के। मुसलमानों की दुनिया में नया एक रहनुमा निकला।
दुनिया में नया एक रहनुमा निकला।
नए अंदाज़ से
तो जैसे मैंने बोला था वही था कि ये सॉन्ग जो है पाकिस्तान का है, तो वो उस पर सेट करा गया है उसके साथ, मतलब उनको ट्रिब्यूट किया गया है, क्योंकि ये सॉन्ग तो ऑलरेडी काफ़ी पुराना है जहाँ तक मुझे पता है, क्योंकि मैंने टिकटॉक में बहुत सुना है ये सॉन्ग। और वॉइस इनकी काफ़ी अच्छी है, जिस टाइप से इन्होंने इस सॉन्ग को प्रेजेंट किया है, बहुत अच्छी वॉइस के साथ है, बहुत अच्छे अच्छे से मतलब उनको जैसे इसमें टोन उनकी बहुत अच्छी मुझे लगती है। मैं पहले भी सुन चुकी हूँ इस सॉन्ग को, टिकटॉक में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है ये सॉन्ग। तो इनके ऊपर वैसे सेट जा रहा है, जिस टाइप से उनको दिखाया जा रहा है उसके ऊपर से सॉन्ग लग रहा है, तो अगर किसी को ना पता हो और वो देखे तो ऐसा लगेगा कि वो इन्हीं के लिए बना हुआ है सॉन्ग, लेकिन जिसको पता है उनको पता होता है कि ये पहले से सॉन्ग है। तो ये कुछ वो हैं जिन्होंने एडिटिंग करके सेट किया है, बट काफ़ी अच्छे से किया है, उनके ऊपर सेट जा रहा है और अच्छा लग रहा है। तो I hope आप लोगों को भी ये सॉन्ग पसंद आया होगा। पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कैसा लगा है आपको ये, कैसे लगी है मेरी रिएक्शन वीडियो। आज के लिए बस इतना ही, और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर ज़रूर कर लीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलूंगी आपसे एक बहुत अच्छी वीडियो के साथ। तब तक के लिए याद रखिए, ज़िंदगी का फ़लसफ़ा है यही, प्यार बांटिए नफ़रत नहीं।